हेलो फ्रेंड्स, बागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में तो आज कल अर्बी का सीजन चल रहा है तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दही वाली अर्बी की रेसिपी आपने दही वाले आलू या दही वाले भिंटी तो कई बार खाई होगी और बनाई होगी लेकिन शायद ही आपने ये दही वाली अर्बी कभी खाई होगी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है आप इसे रोटी पराठे या राइस अपनी मन पसंद किसी भी चीज के साथ सर्व कर सकते हो तो वीडियो को आप एंट ता चरूर देखें रेसिपी अगर पसंद आए तो प्रीजी से लाइक शियर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो बिलकुल भी देर किये बिना शुरू करते हैं मसालेदार चटपटी और बहुत ही टेस्टी इस दही वाली अर्वी को बनाना इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यह 500 ग्राम अर्वी ली है तो इन में काफी मिट्टी होती है तो इने अच्छे से बॉश कर लूँगी मैं पहले फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर इने थोड़ा सा पाने डाल कर इस प्रेशर कुकर में ट्रास्फर कर दिया है तो अब मैं यहाँ पर इने एक सीटी आने तक कुक करूँगी तो एक सीटी में ही अर्वी अच्छे से कुक हो जाती है तो गैस का फ्लेम बंद करने के बाद अर्वी को यहाँ पर धंडा होने देंगे तो जब प्रेशर कुकर का प्रेशर यहाँ पर रिलीस हो गया है तो तब मैं ढकन खोल लूँगी और अर्वी को चेक कर लूँगी तो इसे चेक करने के लिए एक चाको को डाल कर देखेंगे तो अर्वी यहाँ पर अच्छे से कुक हो चुकी है तो तुरंथ ही मैंने यहाँ पर इस अर्वी को इस इस्टेनर में निकाल दिया है ताकि अर्वी ओवर कुक ना हो तो जब तक यह अर्बी ठंडी हो रही है तब तक आगे की तैयारी कर लेंगे दही वाली अर्बी बना रहे हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पर यह आधा काप घर का फ्रेश दही लिया है इसे बोल में डाल दिया है तो अब मैं यहाँ पर इसमें आट करूँगे आदा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर आदा छोटा चम्मच नॉर्मल यदि खी लाल मिर्ज का पाउडर एक छोटा चम्मच धन्या पाउडर एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ज पाउडर इसे मैं कलर के लिए डार रही हूँ और एक चम्म सबजी मसाला तो अगर आपके पास यह है तो आप इसे डालें वरना आप इसे इसकिप कर लें तो अच्छे से यहाँ पर इसे मिक्स कर लेंगे और इसका एक लंग स्क्री पेस्ट बना कर तैयार कर लेंगे तो दही का मसाले वाला पेस यहाँ पर बन कर तयार है आप इससे दही वाले आलू या दही वाली भिंडी बना सकते हो दोनों ही रेसिपीज का लिंक मैंने डिस्क्रिप्रिप्रिन बॉक्स में दे दिया है आप इने वहां से चेक कर सकते हो तो अर्वी यहाँ पर ठंडी हो चुकी है तो अब मैं यहाँ पर इसके छिलके निकाल लूँगी तो बिल्कुल भी यहाँ पर अर्वी ओवर्पूप नहीं हुई है तो बहुत ही अच्छी हमारी अर्वी की सबची बनकर तयार होगी तो यहाँ पर मैंने सभी अर्वी को छील लिया है तो अब हमें यहाँ पर इसे पीसिस में कट करना है तो यहाँ पर मैं इसे गोलाई में कट कर रही हूँ तो वीडियो को मैं यहाँ पर बीच पीच में थोड़ा पास मोशन में भी कर रही हूँ ताकि वीडियो जादा लंबी न हो तो यहाँ पर मैंने सभी अर्भी को इस तरीके से गोलाई में कट कर लिया है आप इसे लंबाई में भी कट कर सकते हो कडाही में मैंने दो टेबल स्पून या दो बड़े चम्म सर्सों का ओल डाल दिया है तो इसमें मैं एड़ करूंगी कुछ साबुत मसाले तो ओयल यहाँ पर बहुत अच्छे से गरम हो चुका है इसमें मैं डाल दूँगी एक तेजपत्ता, एक बड़ी इलाईची, एक छोटी हरी इलाईची, एक टुकड़ा दालचीनी, दो लॉंग और पांच छेकाली मिर्च साथ ही इसमें एड़ करूंगी हाफ टी स्पून जीरा और हाफ टी स्पून अजवाइन साथ ही यहाँ पर इसमें एड़ करूंगी, एक पिंच हींग, यह डाईजिशन के लिए काफी अच्छी रहती है तो अच्छे से यहाँ पर इसे मिक्स कर लेंगे, लो फ्लेम पर कुछ सेकंड तक इन्हें रोस्ट करने के बाद इसमें मैं एड़ करूंगी, यह एक मीडियम साइज की बारी कटी हुई प्याज, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट ता कंटिनूस से चलाते हुए प्याज को फून लेंगे अब मैं इसमें एक चम्माच अद्रक लहसुन का पेस्ट डालूँगी, साथ है इसमें दो बारी कटी हुई हरी मिर्च इन दोनों को एक साथ दो मिनिट ता कंटिनूस से चलाते हुए रोस्ट करेंगे तो इस पेस्ट की जगे आप साबुत लहसुन और अद्रक का यूज भी कर सकते हो बारी कट करके तो दही के पेस्ट को डालने से पहले एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे डालेंगे तो गैस का फ्लेम यहाँ पर लो रखेंगे और अच्छे से यहाँ पर इस पेस्ट को मिक्स कर लेंगे तो कंटिनुस्ती चलाते हुए हमें यहाँ पर 2-3 मिनिट तक इस पेस्ट को भूनना है तो दही का कच्चापन हमें यहाँ पर खतम करना है तो यहाँ पर continuous चलाते हुए मुझे 3-4 मिनिट का समय हो चुका है low flame पर इसे और आप देख सकते हो कि दही और मसाले बहुत अच्छे से भून चुके हैं और इनसे oil भी separate हो चुका है तो अच्छे से इसे भूनने के बाद अब मैं इसमें add करूंगी पानी तो बोल में जो दही का paste लगा था उसी से मैंने यहाँ पर इसमें यह आधा का पानी add किया है तो पानी मुझे अभी थोड़ा कम लग रहा है तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और add किया है तो यहाँ पर इस सबजी को मैं थोड़ा gravy वाला बना रही हूँ तो यहाँ पर जब gravy में अच्छे से उबाल आ जाए तो इसमें मैंने टेस्ट के according नमक डाला है नमक को अच्छे से mix कर लेंगे तो नमक हमने पहले नहीं डाला था क्योंकि पहले डालने से दही पड़ सकती थी तो अब मैं यहाँ पर इसमें डाल दूँगी कटी हुई यह सारी अर्बी और अच्छे से इसे mix कर लूँगी अगर आप इसे gravy वाला नहीं बनाना चाहते हो तो पानी का use ना करें या बहुत कम करें तो अर्बी को अच्छे से mix करने के बार मैं इसे धक्कन लगा कर 5-6 मिनिट तक cook करूँगी तो यहाँ पर मैंने अब धक्कन खोल लिया है तो अर्बी को चेक कर लेंगे क्योंकि अर्बी को हमने वाल किया था इसलिए इसे cook होने में ज्यादा टाइम नहीं लगा है फिर भी एक पार हम अर्बी को चेक कर लिगे तो अर्बी के एक पीस को इस्पून से दबा कर देखेंगे तो परफेक्ट लिए यहाँ पर cook हुई है ना तो अर्बी कच्छी है और ना ही over cook हुई है तो परफेक्त मसाले दार अर्बी की सबचे बन कर तयार हो गई है लास में इसमें मैंने बारी कटा हुआ हरा धन्या डाल दिया है आप चाहो तो लास में इसमें गरम मसाला पाउडर भी एट कर सकते हो मैंने नहीं किया है क्योंकि मैंने साबुत मसालों का यूज स्टार्टिंग में कर लिया है इस सर्फिंग कड़ाई में तो फ्रेंड सी अर्बी की दही वाली सब्जी दिखने में जितनी टैंप्टिंग लग रही है यकीन मानिये खाने में ये उतनी ही टेस्टी है इसके उपर मैंने बारिक टाहरा धन्या डाल दिया है तो यहाँ पर इस सब्जी को मैं सर्फ कर रही हूँ चपाती के साथ तो फ्रेंड्स आप भी इस तरीके से इस बहुत ही टेस्टी मसालेदार अच्चरपटी दही वाली अर्बी की इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें मैं आश्या करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी मिलते हैं मेरी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई